देखिए भारत बंद का जो लुकिये हैं वेशल स्वार्थी तक्र हैं स्वार्थी तक्र इसलिए मैं कहता हूँ कि वो मेरे भाई हैं बड़े भाई हैं छोटे भाई की प्रगती नहीं हो ऐसा चाह करके वो चाहते हैं कि सव में सव का लाव हम ले ले सुप्रीम कोट को धनेवाद देते हैं कि समय की नाजकता को देख करके हम लोगों में वरगी करन की बात किया जैसे किसी घर में चार भाई होते हैं आपर फिर नहीं पढ़ता है तो संसादनों का बटवारा कर लेते हैं और गोतिया के रूप में बढ़ियां से रहते हैं आज उसी प्रकार से हम चाहते हैं और मानिय शुप्रीम कोट ने भी कहा कि वरगी करन होना चाहिए कि जो समाच 76 ब्रस अजादी के बाद भी आज उसका विकास नहीं हो सका है उसको अलग विवस्ता होनी चाहिए और जो 76 ब्रस में शिलूल कास्ट आरक्षन का लाब लेकर के डाक्टर, इंजिनियर, आईएस, आईपीएस, फोरियन सर्विसेज में, राजदूर्ट में, एमेले में, पा अज़ना सुधा मिली, सुधा है, वो सबका 90 परतिशत वोही 2-4 पहुंच जातियां मिलकर के ले लिया है, बागी जो 18 जातियां बिहार के रिस्तर में, वो आज खासिये पर है, मात 5 परसेंट या 7 परसेंट लाब मिला है, तो ये न्याय नहीं है, ये न्याय हुआ है, और स्वार्थ की बात नहीं है, ये इदम गहर स्वार्थ की बात है, तो ऐसे तक जो आज बंद का नारा दिया है, सब स्वार्थी है, और मैं कल ही 18 जातियों का एक बैठा करके आया था, हम लोगों से मना किया, कि सुप्रीम कोट ने जो आदेश दिया है कि वर्गी करन होना चा मानिये प्रधान बंत्री जी के साथ भी ये बात को हमने कैबिनेट में शेयर किया था, इसलिए आज का बंद उनलों का अनावत्य अनायतिक है, उनलों को बिश्चार करना चाहिए कि हमारे परिवार्थ, हमारा छोटा भाई किस गुरुवत में है, उसको लोग देखे, तो इसलिए किसी भी तरह से आज के भारत बंद का काउल को हम अच्छा नहीं समझते हैं, इसको आनायतिक और स्वार्थी अनलों करार देते हैं.